राश्ट्रिये प्रेस दिवस के अवसर पर शनिवार को benutling राजस्थान में मीडिया की भूमिका कारीक्रम का आयोजन प्रह्मा कुमारीच संस्थान द्वारा मीडिया की सकारात्मक भूमिका को सशक्त बनाने के उद्देश्यसे आयोजित किया गया कार्यक्रम में सरकार, उद्योग जगत, मीडिया और सामाजिक संगठनों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया कार्यक्रम का शुभारंभ कैबिनेट मंत्री कर्नल राजवर्धन सिंह राठोड द्वारा वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से हुआ उन्होंने कहा कि मीडिया सरकार और समाज के बीच एक सेतु का कार्य करता है और राइजिंग राजस्थान के निर्माण एवं सफलता में इसकी अहम भूमिका है उन्होंने युवाउं सहित हर वर्ग के विकास के लिए सरकार की प्रतिबधता पर जोर दिया भाजपा प्रदेशा ध्यक्ष मदन राठोर ने अपने संबोधन में कहा कि मीडिया को समाज के समक्ष सरकार के सकारात्मक कार्यों को उजागर करना चाहिए उन्होंने राइजिंग राजस्थान के निर्माण में मीडिया की भूमिका को सराहा ब्रह्मा कुमारीज जैपुर सब्जोन प्रभारी राजयोगिनी सुशमा दीदी ने कहा कि मीडिया समाज में नई चेतना लाने का सशक्त माध्यम है राजयोग के अभ्यास से मीडिया सकारात्मक पहलूँ पर ध्यान केंद्रित कर सकता है और भय के माहौल में समाज को संतुलन प्रदान कर सकता है पंकज, ओंजा, अतिरिक्त, आयुक्त, खाद्य सुरक्षा ने खाद्य सुरक्षा में राजस्थान की प्रगती पर चर्चा करते हुए बताया कि राजस्थान ने राश्ट्री अस्तर पर 18 स्थान से 6 स्थान तक की छलांग लगाई है जिसमें मीडिया की भूमिका सराहनिय रही, वरिष्ठ पत्रकार राजन महान ने मीडिया कर्मियों से इमानदारी और निश्पक्षता के साथ कार्य करने का आहवान किया, उन्होंने सरकार द्वारा विभिन कंपनियों के साथ किये गए अनुबंधों को धरातल पर उतारने की आवश्यक्ता पर बंदिया के लिए इस मिका के लिए राजियोगनी जी, सुश्मादी दीव राजबात है, मेरा उपको बहुत पर नाम, राजन महाजन जी, हरी वल्लब जी, बीके कॉमल भाई जी, राजेस्त, अस्नानी जी, बीके चंदरकला दीदी जी, बेहितर सिंवरी जो ही उनकी बात में सुन र को बदाई देना चामबर की, यह बहुत ही सोच समझ के जो कारेकरम लखा गया जिसके अंदर पत्रकार जो एक तरह से जागरू करते हैं, पुरे देश को, नागरिकों को, उनकी बहुत बड़ी उमिका रहती है, हमारे देश को आगे पढ़ाने के लिए, लोगतंतर सही चले हम सही चामशन हैं, बहुत सरकार के उपर निगा रहे, सरकार को सही खाट मिले, जंता को सरकार का काम जंता तक पहुँचे, बहुत बड़ी-बड़ी जिम्मेदारिया है, उनके उपर और खासतोर से अगराज जो टेक्नLagem काम कर रहे हैं हैं उस टेक्नोलगी के अंदर और इतनी बड़ी जिम्मेदारी को सही तरे निभा पाएं, उसको ध्यान में रखते वे, हमारी बेहनों ने ये जो कारिक्रम रखा है, ये सराह नहीं है, मैं इसके लिए ब्रहुकमारी आश्रम को बहुत-बहुत बधाई देता हूं, शुक्ताम नहीं देता हूं, बैठे हैं, अब आच इस कारिक्रम को सुन रहे हैं, उन्हें भी मैं बहुत-बहुत बधाई देता हूं, इससे आके कुछ कहूं, उससे पहले मैं इतना ज़रूरत पता नशाओंगा कि मैं इस कारिक्रम में चुड़ना चाहता था, चुड़ना अभी थोड़ी देर पहले भी मेरा मालू अभी में चाहता है, चाहता हूं कि ऐसे समय में मुझे आवाद से आपको लग रहा होता कि यह समय ठीक नहीं होता कि मैं आप सब के बीच में आता, तोड़ी सी कमजोरी भी है, बड़ी सब ठीक हो जाएगी, कहार मैं वापस विश्या पर आता हूं, जो बत्रकार बंदू ब इसमानित करा जा रहा है, दिखे, मैं इन्हें कलम का सिपाही मानता, मैं खुद सेना में रहा हूं, जो सेना का एक बहुत बड़ा रोल रहता है, वैसे ही हमारे पत्रकार बंदूं का देश निर्मान के लिए बहुत बड़ा योगदान रहता है, इसे में और इंपसाइज न कि भी अपनी कलम से सही इंफोर्मेशन लोगों तक पहुचाना, समय की आजकल बहुत ज़्यादा वो रहती है, क्योंकि टेक्नोलजी, डिजिटल टेक्नोलजी आ गई है, ब्रेकिंग न्यूस इतनी जाधा उसकी एहमयत हो गई है, उसके बावजूद भी कुछ नाम ऐसे है पत्रकारियता के अंदर, कि जब उनका नाम शामिल होता है ख़वर के साथ में, तो उस पढ़ने वालों को ये अंदाजा रहता है, कि ये दस बार कम से कम इनोंने सोच समझ कर, लोगों से पूच कर, सारी इनफोर्मेशन पता करने के बाद इनोंने महां पे लिखा होगा, के कानून के सामने सब बरावर, ये वाके ही में करना नहायती ज़रूरी है, ताकि दिमान में ये नहीं आए, कि ये खानून किस ने तोड़ा, तो मैं फिर क्या खरवाई करूँ, कानून तोड़ा, तो पिर खरवाई सबके उपर बरावर होनी चाहे, और दूसरा राष्टी का ज़रा भाव, कि हम सबके सबसे नगले राष्ट्र है, या राज्य है, जैसे भी मान लें उसको, कि राज्य का मान सम्मान प्रतिष्टा हर रक्ती से ऊपर है, तो ये वाला ज़रूरी है, ये वहना बहुत ही जरूरी है, तभी हर तरह से हमारी जो सीक्यरिटी फोर्सिस हैं, हमारे जो पुलीस है वो काम कर पाएगी और जब कानून के रखवाले कानून तोड़ते हैं तो ने डबल सला मिलने ज़िए क्योंकि उनकी बहुत बड़ी जिमिदारी हो देती है आर्मी के अंदर एक आर्मी एक होता है यानि जो साधरन नागरिक होते हैं उससे भी कड़ा कान कानून से की ताकत है आपके पास पार है उस पावर ज्वावर का सही इस्तेमाल वो उसके लिए आपके ऊपर बड़ी जिमिदार है यानि यह में होता है वो कानून नहीं तोड़ सकी तो कानून का उलंद नहीं पसकी यह चौना बहुत जहरी और आप सब के साथ मिलके गए वेड जी ने एक बात कही थि, हम्हार को शुखाम्ना एंदी थि और कहा था कि पत्रकार बंदू हमारे साथ हैं हमारे साथ होने कर ये वी मतलब है कि जब सरकार गलत करें तो सरकार को इदायत अपने लेखों दोहरा दी जाए हम सही रास्ते पेचली यह बना भावों पुरे कर्देश रवेकास हो उसके लिए पतल कार बंदू अपना काम जरूर करें आप सबको बहुत बहुत आने वारे सूप आप को बहुत बहुत अपने स्वास्त ठीक ना होने के बावजूद आपने इतना लंबा समय दिया हम सभी की दौाएं है कि आप ब बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाएं, आज ही स्वस्थ हो जाएं और पुड़ा हमारे बीच आएं, हमारी यही शुपकामनाएं हैं आपके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, बहुत शांति, मनुष्य का विवेक शिल होना जरूरी है, कहने में बद्रकारित है, लेकिन ये बद्रकारिता करने वाले, जो भी यहां समर्पित होते हैं, इस सेवा के लिए, मैं ऐसा मानती हूँ, और मैं जो लोगों से मिली हूँ, कि आप सब हर प्रकार से बहुत विद्वान, जीवन में अनुभवी भी होते हैं, पढ़ाई लिखाई की तौर से भी आ होते हैं, तो समाज को एक नई चेतना दे सकते हैं और देते हैं, देशाजाद हुआ, महात्मा गांदी जी ने हमारे अख़बार निकाले, रंटरादा कृष्णन, और किस-किस का नाम ले, कितनों ने कितने लेख लिखे और लोगों को जगाया, वर्तमान समें हमें एक चैल तो हल चल है, जो भी हम चाह रहे हैं, जैसे आप कहते हैं, किसी भी प्रकार की जो है, आपसी प्यार प्रेम रहे, या हेरा फेरी ना हो, एक दूसरे में सुरक्षा की भावना रहे, इसके लिए क्या चाहिए? सुरक्षा के लिए पैसा नहीं चाहिए, सुरक्षा के लिए पुलिस नहीं चाहिए, सुरक्षा के लिए किसी प्रकार का किला नहीं चाहिए, तो क्या चाहिए? सुरक्षा के लिए मन के अंदर शुब भावना चाहिए आपने देखे हूंगे मंदिर क्या कभी स्वर्ग के या आप बताए राम जी की आयुद्या तो देखी मंदिर देखे कहीं ताले लगे हुए देखे स्वर्ग में कभी ताला नहीं लगता भारत में अभी भी महराष्ट्र में एक गाउं है जहां ताले नहीं लगते हैं तो ये तो हमारी भारत ये परंपरा है हम बहुत उंचे देश के रहने वाले हैं तो आवश्यक्ता है स्थूल भौतिक्ता के भी जरूरत है उसकी उन्नती तभी होगी जो हम कहते हैं मिलावट ना हो मिलावट पहले कहां होती है यहां होती है तो आवश्यक्ता है हम इसको जगाएं और उसको जगाने का साधन है साधना मेडिटेशन मैं आपको दो मिनट के ले चलती हूं आप जहां भी बैठे हैं थोड़ा सीधा उखर बेड़े चनु अपने बीदर एक दीप जगाए मन का दीप बुद्धी का दीप मन में शुद संकल्ब हर व्यक्ति सुखी हो मेरा हर साथी आगे बढ़े चारों और के वादावरण में शांती सोहार दो अपना पूरा ध्यान मस्दक के बीचों बीच प्रिकुटी में ले आए मैं सुस कीजिए मैं जियोति बिंदू हाद माद मस्दक के बीचों बीच विराजमान सर्वशक्तिवान शिर्पिदा पर्मात्मा की संतार सर्वशक्तिवान पिदा पर्मात्मा से अनेक शर्टियां पूरे विष्व में फेला रही है विष्व का कल्यान करने की जिम्ने पारी मुझा अक्मा की है सब सुख्यों प्रसन्व संतुष्ट्व और मैं आत्मा सदा सत्य स्वरूं मन कर अपने कारे क्षेत्र में आगे बढ़ू सत्यता ही मेरा स्वधर में सत्यता अर्थार्थ शुब भाव शुब भावना सत्यता अर्थार्थ सर्व के लिए कल्यान की भावना सबागे बड़े सुखी रहे पुने मैं शुदात्मा सर्वशक्तिवाद शिर्पिदा परमात्मा की संतार विश्व कल्याण मुझात्मा का स्वधार में ये शांती और शक्ति को धारण करके मैं आत्मा अपने कारेक्षेत्र की और आगे बढ़ रहे आप सब अपने जीमन में आगे बढ़े खुश रहे, सुखी रहे इनी शुभाब नौं के साथ धन्यवाद, ओम शांती ओम शांती पत्रकार दिवस भी है प्रेस दे है और इस दिन तो समाचार जेखित के समय तंपत्रकारों को सम्मानिक किया जाना चाहिए और इसके लिए जो अपनिमा कुमारीज दे है प्रेस किया है मैं इनकी बुरी-बुरी प्रसों सा करता हूँ यह काम हम सबका है हमें करना चाहिए हुआ है उन्होंने किया बहुत अच्छी देखिए आप एक दरफ तो सम्मान कर रहे हो पत्रकारों को लेकिन राजस्थान में पत्रकारी सेफ ही है हाली में जिस तरीके से पत्रकारों पर हमला हुआ यह रोका जा सकता था जब गटना होई SDM को थपड मारा जाता है उसके बाद नरेश मिना की के रुफ्तारी नहीं होती उसको फिरी छोड़ा जाता है क्या इंतिजार किया जा रहा था कि राजस्थान जले इसमें एक सवाल में हो जोड़ों पत्रकारों को ठीक है अगे जो भी आप कदम ठाएंगे वो अच्छे भी होंगे लेकिन क्या राजनेताओं को अभी यह नहीं समझना चाहिए कि वो अपने समर्थों को समझाए कि पत्रकार हमारी ही खब्रे फ्रकाशित करते हैं को कम से कम इन पत्रकारों को तो बख्षे सबसे पहले तो मैं यह बताना चांगा कि जो मुझे पता चला कि तेटी कि मेरे वरिष्ट पत्रकार पर अमला हुआ मैं आज उनके घर पर गया और गर पर जाकर कि मैंने उनकी कुछल क्यम पुछी और चिंता तो है मैं किसी भी प्रकार से चाहिए मैं किसी भी प्रकार से अमला किया जाए वह निंद्य नहीं है तो मिश्ची तुरूट से रोका जाना चाहिए और हमारी सरकार कर संपल पहले तो मैं तो मैं इस प्रकार की कटना कभी भी नहीं होने पाए हम इसका पुरा ख्याम देखे दूसरा यह जो शुरुक्सा की बात जो आप कर रहे हैं आपने जो सवाल किया था मिरेस्ट कि इस समय यह नरींद्र ने जो ख्रिक्षिया वास्तों मैं जो पहले जानकरी नहीं थी कि इस पार्टी का कोई करे करता है असो गयलोग जी का एक समाचार पत्र मैं समाचार चपाता कि वो कॉंग्रेश का कारेश था है वो अपने कारेकरताओं को अमिस्कासम की उपरीदी में रखे उनको जेजना चीए तब फिर भी मैं यह कहता हूँ कि वहां पर उपी अधिकारी थे ऐसे ही तो चुनाव आयोग का काम था चुनाव उस समय का जो परिसर है तो चुनाव आयोग के अधिकार खित्र में था तो उन्होंने भी अपना दाईर को निभाया होगा गिरत्तारी भी लेकिन लोग कहीं भी कलेक हो जाता है थोड़ा फ्रसासंद को तकी तो होती ही या अपन सब जानते हैं फिर भी लेकिन बाद में उसको गिरत्तार किया उसको भी ज़ा गया कानून का काम प्रेस्टी से पालने के क्या कानून कोई बनाया जाए ठोस को लेगे कि आगी प्रस्माइब कानून तो है लेकिम इसमें कड़ाई से पालना करनी जब हुए जब हुए एक प्रस्माइब